19 साल बाद अमावश्या पर बना सायोग इन 4 राशी वालों की खुले की किस्मत देखें अपना राशी फल हिंदो पंजांग के मुताबिक अधिकमास की अमावश्या 16 अगस्त को है धार्मित माननेता के मुताबिक अमावश्या तिथी के दिन इसनान दान और पित्रों का तरपन करने का विधान है इतना ही नहीं इस दिन पित्र दोश और काल सर्प दोस तता शनी दोस से मुक्ति के लिए भी तरपन करना शुब माना जाता है जोतिस सास्त्र की माने तो 19 साल बाद सावन में अधिक मास पढ़ा है ऐसे में इस अमावस का महत्व बढ़ गया है अधिक मास के अमावसा 16 अगस्त को है इस दिन 19 साल बाद ऐसे सही योग बना है जिससे कई राशी के जातकों पर शुप प्रभाव पढ़ेगा इन चार राशीओ पर पढ़ेगा शुप प्रभाव नमबर एक, तुला राशी, इस रासी के जातकों के लिए अधिक मास की अमावश्या बहुत लापकारी प्रतीत हो रही है, स्वास्त में सुधार होगा, पैत्रिक संपत्ती में चल रही परिशानिया दूर होगी, नौकरी में प्रमोशन होगा, शादी के योग भी बन रहे हैं नमबर दो, कुम्बर राशी, इस रासी के जातकों के लिए अधिक मास की अमावश्या खुशिया लेकर आएंगी, आत्मविश्वास में बढ़ोत्री होगी, काम करने में रूची बढ़ेगी, थन संबंदी सभी परिशानिया दूर होगी, घर परिवार का साथ मिलेगा नमबर तीसरा है व्रिशव रासी, इस रासी के जातकों के लिए करियर संबंदी सभी समश्याओं का निवारन होगा, नौकरी में फाइदा मिलेगा, स्वास्त बहतर होगा, आई में वृत्धी होगी नमबर चार है कन्या राजी इस राजी के जातकों के लिए बिजनिस में अच्छा मुनाफ़ा होने के आसार है रामपति जीवन में मिठास रहेगी संतान पक्षी की तरफ से खुशकबरी मिल सकती है